नमस्कार, मैं Rajmani Pal, शिक्षा विद्या शाखा, उत्तर प्रदेश राजश्री टंडन मुक्त विश्वविद्यालय, प्रयागराज। और हम लोग जैसा कि पिछली कक्षाओं में अनेक बिंदुओं पर चर्चा कर चुके हैं, B.Ed स्पेशल के कोड नंबर B.Ed.SE 91 के Unit नंबर 1, 2, 3, जिसमें हमने जाना कि बौद्धिक अक्षमता क्या होती है, उसके कौन-कौन से कारण हैं और किस-किस प्रकार से उसका बचाव किया जा सकता है। जिसमें हमने जाना कि बौद्धिक अक्षमता एक ऐसी अक्षमता है जिसमें बालक का बौद्धिक कार्य और अनुकूलन व्यवहार प्रभावित होता है। ऐसे बालकों का आईक्यू लेवल 70 से कम होता है और इन बालकों में मुख्य रूप से यह समस्या 18 साल के पहले आती है। इनके कारण में जाना कि कौन-कौन से कारण हैं जिसके कारण से बालक जो है बौद्धिक अक्षम हो सकता है, तो इसके कारण को हम लोगों ने तीन प्रकार से तीन ग्रुप में कैटेगराइज करके देखा था, जिसमें मुख्य रूप से था कि जन्म के पहले के कौन से कारण हैं, क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए कि बालक जो है बौद्धिक अक्षम ना हो या डिसेबल्ड ना हो। तो उसमें जाना कि बच्चा जब माँ के पेट में पल रहा होता है तो उसमें माँ अगर कुछ प्रिकॉशंस लें, सावधानी बरतें तो उस विकलांगता से बचा जा सकता है। दूसरा कारण है डिलीवरी के समय कि अगर सावधानी पूर्वक एक्सपर्ट के द्वारा डिलीवरी कराई जाए तो भी विकलांगता से बचा जा सकता है। और कुछ कारण है जो कि जन्म के बाद के कुछ कारण हैं जिसके कारण से अगर सावधानी बरती जाए, कोई ऐसी इंजरी ना हो, कोई ऐसी स्थिति ना पैदा हो जिसके कारण से उसके दिमाग पे बहुत गहरा प्रभाव पड़े, तो मानसिक बंधता से या बौद्धिक अक्षमता से बचा जा सकता है। उसमें हम लोगों ने आगे देखा था कि इसके प्रिवेंशन को कैसे कैसे किया जा सकता है, तो हम लोगों ने प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी तीनों स्टेज में करके देखा था कि किस किस कैसे कैसे इनका बचाव किया जा सकता है। इसके क्लासिफिकेशन को भी देखा था कि किस किस प्रकार से इसके बौद्धिक अक्षमता का वर्गीकरण किया जा सकता है। साइकोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, मनोवैज्ञानिक वर्गीकरण, उसके जो आईक्यू लेवल के आधार पे, चिकित्सीय वर्गीकरण उसके लक्षण के आधार पे, उसका शैक्षणिक वर्गीकरण जो किया जाता है उसके शैक्षणिक परफॉर्मेंस के आधार पे, और उसको किस प्रकार के किस टाइप के सपोर्ट की ज़रूरत है इस आधार पे भी उसका वर्गीकरण किया जा सकता है। और इन बिंदुओं को जानते हुए अब हम आगे, आगे देखते हैं कि हमारे सिलेबस का जो B.Ed.SE 91 का Unit नंबर 4 है, जो ब्लॉक 2 का पहला Unit है, जिसमें है कि असेसमेंट क्या होता है, इसके कितने प्रकार हैं, इसके अप्रोचेज कौन-कौन से हैं, तो इसको हम लोग आज सब विस्तार इस पे चर्चा करेंगे और इसमें जानेंगे कि असेसमेंट एक ऐसा इम्पॉर्टेंट पार्ट है, ऐसा क्षेत्र है जिसके आधार पे किसी भी बच्चे का अगर शैक्षणिक, व्यवहारिक या उसका फ्यूचर प्लान करना है तो बगैर आकलन के हम लोग करना नहीं किया जा सकता। यह बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और इसे हमें बहुत ध्यान से, बहुत गंभीरता से और इसको समझने का प्रयास करते हैं और जिसके आधार पे उसके बच्चे के को लेकर के हम फ्यूचर प्लान करने में आसानी होती है। क्योंकि असेसमेंट बौद्धिक अक्षमता वाला जो बालक होता है वो अपने आप को एक्सप्लेन करना, अपने आप को पे अपनी बातें रखने में बहुत अक्षम होता है। उसके लिए आवश्यक हो जाता है कि असेसमेंट, जितना अच्छा असेसमेंट होगा उसके लिए उतनी ही प्लानिंग करने में आसानी होगी कि आगे बालक को कैसे क्या कराया जा सकता है। और समझते हैं कि असेसमेंट क्या होता है और इसको कितने प्रकार हैं और इसके उद्देश्य क्या हैं, इन तमाम बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए हम लोग पीपीटी के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। अब हम देखते हैं इसमें कि असेसमेंट या आकलन होता क्या है, जिसके अंतर्गत हम जानने का प्रयास करते हैं कि असेसमेंट क्या है या आकलन क्या है। अगर अब असेसमेंट को समझना है तो इसमें देखते हैं कि assessment refer to the process of gathering and analysing information in order to make instructional, administrative and or guidance decision about or an individual. मतलब ये कह सकते हैं कि आकलन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम सूचनाओं का संकलन करते हैं और प्राप्त सूचनाओं का विश्लेषणात्मक अध्ययन करते हैं और जिसके आधार पे हम इस निर्णय पर पहुंचते हैं, डिसीजन लेने की स्थिति में होते हैं कि इस बालक को किस व्यवस्थापन की ज़रूरत है, इसको किस मार्गदर्शन की ज़रूरत है, इसके लिए क्या व्यवस्था की जाए, व्यक्तिगत रूप से करने की ज़रूरत है, इसके लिए प्लानिंग की किस टाइप की ज़रूरत है। इन तमाम प्रकार की आवश्यकताओं में आकलन जो है सहायक होता है। आगे देखते हैं हम, अगर इसके असेसमेंट को समझना है, आकलन को, तो थोड़ा सा इसके हम ऐतिहासिक बैकग्राउंड को देखते हैं कि पहले असेसमेंट की बातें जो की जाती थी, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, कैसे हुई। तो अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में जो बात कही गई अल्बर्ट बिनेट के द्वारा, had major impact on early assessment effort. Albert Binet ने जो है अर्ली असेसमेंट पे बहुत जोर दिया। 1920 टू 1950 में development of projective test, thematic pictures test, personality inventories इत्यादि प्रकार के टेस्टों का आविष्कार हुआ, जिसमें ये प्रयास निकाला गया कि नहीं बालक की सक्षमता, वो किस एरिए में जाना चाहता है, उसका इंटरेस्ट क्या है, इन तमाम चीज़ों के लिए इस टाइप की चीज़ों टेस्ट प्रयोग किए जाने शुरू हुए। 1960 में assessment through standardised test, emergence of term LD, use of perceptual motor test. 1960 के आसपास जो है स्टैंडर्डाइज टेस्ट का इस्तेमाल किया जाना शुरू हुआ और लर्निंग डिसेबिलिटी के लिए तमाम प्रकार के टर्म यूज़ करने शुरू हुए। Use of perceptual motor test, उसका जो है गतिक और समझ वाली स्थिति कैसी है, इन तमाम प्रकार के टेस्टों का आविष्कार हुआ या शुरुआत माना गया। अर्ली 1970 के आसपास negative view about study testing in special education, discriminatory use of assessment information शुरू हुई और लगभग जो है 1970 एंड अर्ली 1980 के आसपास जो है passage of P L 94 142 implied the need for various type of assessment procedures. PL 94 142 required the student receive a specific level for funding, scope for standard NRT requirement of an IEP. Mid 1980 early 1990s में प्री रेफरल इंटरवेंशन मेडलिन विल के द्वारा जो है 1986 में टेस्ट इन्वेंट किया गया। Regular education initiatives, adaptive learning environment model बनाया गया। 1990 टू 2000 के आसपास full inclusion resulted in general education teachers becoming involved in assessment. General शिक्षा में, में जो है Assessment का उपयोग किया जाने लगा, चूँकि उस समय तक आते आते समावेशी शिक्षा की बात की जाने लगी कि नहीं, क्या ऐसी व्यवस्था की जाए जिसमें सामान्य और स्पेशल बच्चे एक साथ पढ़ने में सक्षम हो। इस पर बहुत जोर शोर से प्रयास किया गया। Alternative assessment procedure increased in popularity. Alternative assessment procedure जो है खूब प्रचारित हुआ। समय समय पर किस प्रकार के Assessment तमाम प्रकार के उपयोग किया जाए जिससे बा-, बालक का परफॉर्मेंस बढ़ाया जाए। The new millennium, इसके बाद की जो स्थिति रही, new legislative P L 1005 17 reauthorization of ID 97, alternative assessment program, functional behavioural assessment, इन तमाम प्रकार के Assessment का उपयोग होना शुरू हुआ। अब इन टाइप के जो Assessment थे उसका उद्देश्य क्या था, अगर इसको जानने का प्रयास किया जाए कि जो Assessment किया जाता है वो क्यों किया जाता है, उसके पीछे उद्देश्य क्या है, Assessment करने का या आकलन करने का पर्पस क्या है, तो इसको अगर समझना है तो standard of educational and psychological testing 1999 में कहा गया है कि justification for the role of each instrument in selection, diagnosis, classification and decision should be arrived at before test administration, not afterward.
कि कोई भी अगर इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करना है, किसी कोई जांच करनी हो, किसी चीज़ का क्लासिफिकेशन करना हो, वर्गीकरण करना हो या निर्णय लेना हो, तो ऐसी व्यवस्था असेसमेंट यह बताता है कि इसका डिसीजन क्या होगा। अगर ये चीज़ें लक्षण पाए जाते हैं या ये स्थिति में वो वस्तु पाई जाती है, व्यक्ति पाया जाता है, तो वो किस श्रेणी में आएगा, उसमें कौन सी चीज़ें उसके लिए क्या करने की आवश्यकता है, ये पहले से ही निश्चित किया जाना चाहिए या किया जाता है। वो असेसमेंट का उद्देश्य होता है कि पहले से वो प्री डिसाइडेड हो जाता है कि ये लक्षण, ये क्वालिटी, ये गुण उसमें अगर पाया जा रहा है, ये स्थिति उसमें पाई जा रही है, तो वो इस कैटेगरी में आएगा और उसको इस तरीके से ठीक किया जा सकता है। इनिशियल आइडेंटिफिकेशन और स्क्रीनिंग के लिए, तात्कालिक जांच के लिए या किसी चीज़ को तुरंत जानना हो कि ये चीज़ क्या होती है स्क्रीनिंग के लिए, उसके लिए भी जो है असेसमेंट किया जाता है। Determination and evaluation of teaching program and strategies, किसी बालक का इवेल्यूशन करने के लिए कि उसकी स्थिति क्या है या क्लास में जो है टीचिंग प्रोग्राम कैसे किया जाए, उसकी स्थिति कैसे अप्लाई की जाए, कौन सी स्ट्रेटजी अपनाई जाए, बालकों की स्थिति क्या है, इन तमाम चीज़ों के लिए असेसमेंट की आवश्यकता होती है कि इन बालकों को किस प्रकार से टीचिंग स्ट्रेटजी उपयोगी होगी, इनके लिए क्या इसका इवेल्युएशन किया जाए, किसकी क्या स्थिति है, तो उसके लिए असेसमेंट बहुत आवश्यक है। Determination of current performance level and educational needs, बालक की जो है करंट परफॉर्मेंस लेवल की उसकी करंट की जो स्थिति है वो कितना परफॉर्म कर रहा है, उसकी पढ़ने की स्थिति क्या है, उसकी समझने की स्थिति क्या है, उसकी लिखने की स्थिति क्या है, इत्यादि तथ्यों को जानने के लिए तात्कालिक असेसमेंट किया जाता है और उसके लिए कौन से प्रकार की एजुकेशन प्लानिंग की जाए, किस प्रकार की शिक्षा की ज़रूरत है, इन तमाम चीज़ों को निर्णय लेने में में जो है असेसमेंट किया जाता है। डिसीजन अबाउट एलिजिबिलिटी, किसकी सक्षमता क्या है इसको जानने के लिए कि वो क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है, उसको क्या करवाए जाने की आवश्यकता है, इन तमाम चीज़ों को उसकी सक्षमता को देखते हुए निर्धारण किया जाता है, जिसमें असेसमेंट आकलन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। डिसीजन अबाउट प्रोग्राम प्लेसमेंट, कि उसको कौन से प्रोग्राम में लाया जाए, उसके लिए क्या प्रोग्राम बनाए जाएं, उसके लिए कौन सी योजना वो सुटेबल हो सकती है, इन तमाम चीज़ों के लिए हेल्पफुल होता है। आकलन जो है इन तमाम एरियाओं में मदद करता है। डेवलपमेंट ऑफ आईपी, बालक का चूँकि व्यक्तिगत हमारे जो बौद्धिक अक्षम बालक होते हैं वो ग्रुप में उनकी प्रोग्रेस की संभावना बहुत कम होती है, इसलिए उनका व्यक्तिगत शैक्षणिक कार्यक्रम बनाया जाता है, जिसको हम आईपी शॉर्टकट में बोलते हैं, इंडिविजुअलाइज एजुकेशनल प्रोग्राम, जिसमें इनका व्यक्तिगत शैक्षणिक कार्यक्रम को करने में भी असेसमेंट का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है कि उसकी रीडिंग, राइटिंग इत्यादि की स्थिति क्या है, उसका फिजिकल कंडीशन क्या है, उसके व्यवहारिक स्तर क्या है, उसकी समझने की स्थिति क्या है, उन तमाम बिंदुओं पर प्रकाश डालने में असेसमेंट सहायक होता है। उन तमाम चीज़ों को हम जान करके निर्णय लेते हैं कि बालक को क्या कराने की ज़रूरत है, उसको कैसे हेल्प किया जा सकता है। अब उसके आगे हम देखते हैं कि प्रोसीजर फॉर असेसमेंट के आकलन का कौन-कौन सा तरीका है, किस किस प्रकार से हम बालक का अगर जांच करने जा रहे हैं तो कैसे कैसे उसकी जांच कर सकते हैं या उसके बारे में कैसे कैसे जांच कर आकलन कर सकते हैं। तो उसमें आता है norm reference test. Norm reference test वो टेस्ट होता है जो स्टैंडर्डाइज टेस्ट होता है, जांचा परखा टूल होता है और वह स्टैंडर्डाइज्ड नॉर्म रेफरेंस टेस्ट के रूप में माना जाता है। Criterion reference test and curriculum based assessment, आवश्यकता के अनुसार जब हम बालक का असेसमेंट करते हैं, जैसी ज़रूरत उसके हिसाब से, या पर्टिकुलर किसी एक विषय में जब बालक का आकलन करना होता है कि इस या इस विषय में वो वीक है तो कौन से एरिया में वीक है, उसको क्या चीज़ समझ में आ रहा है, क्या नहीं समझ में आ रहा है, तो इन चीज़ों को जानने के लिए या उसका एक लिए पाठ्यक्रम किस प्रकार में क्या बदलाव किया जाए जिससे उसको समझ में आने लगे, तो टीचर में टेस्ट जो होता है, जैसे टीचर इसके लिए आज़ाद होता है कैसे प्लानिंग करे, तो ये क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट के अंतर्गत आता है। Individual versus group test, teacher जो है व्यक्तिगत टेस्ट असेसमेंट भी करते रहते हैं और ग्रुप में भी टेस्ट करते रहते हैं कि ग्रुप में उसका परफॉर्मेंस कैसा है व्यक्तिगत रूप से, चूँकि बहुत से बच्चे हैं होते हैं जो इंट्रोवर्ट होते हैं, ग्रुप में बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, लेकिन व्यक्तिगत तो तमाम तमाम चीज़ों को जानने के लिए जो है उसका व्यक्तिगत असेसमेंट भी करते हैं। अदर असेसमेंट प्रोसीजर में है कि जैसे school record, direct interviews, parents interviews, medical developmental stories, error analysis. अब इन तमाम तथ्यों से भी बालक के बारे में हम जानने में सक्षम होते हैं कि उसकी वस्तु स्थिति क्या है, वो क्या कर सकता है। जैसे बहुत से बच्चे हैं जो बताने में उनकी स्थिति अच्छी नहीं होती, लेकिन उनका रिकॉर्ड, स्कूल रिकॉर्ड अच्छा होता है, प्रॉपर क्लास अटेंड करते हैं, परफॉर्मेंस भी अच्छा होता है, तो उसके आधार और यार बाकी का सारी एक्टिविटी दिखती है लेकिन पढ़ने में ठीक नहीं, स्कूल रिकॉर्ड ठीक नहीं है, तो उससे निकल के आता है कि नहीं उसकी पढ़ने की स्थिति, उसकी वीकनेस कहाँ है, मेन रूप से प्रॉब्लम उसको कहाँ है। डायरेक्ट इंटरव्यू से भी जाना जा सकता है कि उसकी मेन प्रॉब्लम्स क्या है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें हैं जो उसके और लोगों से वो चीज़ें नहीं मिलती, व्यक्तिगत रूप से उसके बातें जब करते हैं तो निकल के आता है कि नहीं इसको मेन प्रॉब्लम क्या है। पेरेंट्स इंटरव्यूज़ की बहुत सी बातें जो है ज़्यादातर बच्चों के बारे में अगर कोई ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन कोई दे सकता है तो वो पेरेंट्स होते हैं, तो उनके द्वारा भी हमें पता लगता है कि बालक में ये प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम कब से है, कहाँ कहाँ ये प्रॉब्लम करता है, कब कब करता है, किसके किसके साथ करता है। तो ऐसी तमाम प्रकार की स्थितियाँ जो हैं से अगर हमें अवगत होना है तो उसके लिए हम पेरेंट्स के द्वारा जो है उनकी काउंसलिंग या उसका असेसमेंट करते हैं। मेडिकल और डेवलपमेंटल हिस्ट्रीज, उसकी विकासात्मक स्थिति क्या है, उसकी मेडिकल हिस्ट्री क्या है, उसके बारे बारे में जान करके हमें आकलन हो जाता है कि नहीं इसका ग्रोथ कैसा हो रहा है, इसकी फिजिकल स्थिति कैसी है, इसका ग्रोथ कैसा होगा, इसमें कोई पहले से अबनॉर्मलिटीज़ तो नहीं है या प्रॉब्लम्स तो नहीं है। उन तमाम चीज़ों के बारे में जानने में मेडिकल हिस्ट्री जो है या उसकी विकासात्मक स्थिति क्या है, ये हमारी सहायता करता है। एरर एनालिसिस, अब उसके जो त्रुटि विश्लेषण है कि वो गलतियाँ कहाँ करता है, कब कब करता है, किसके साथ करता है, इन चीज़ों को जान करके भी हम ये निर्णय ले सकते हैं बालक को के लिए क्या करने की ज़रूरत है या उसमें कौन सी प्रॉब्लम है, बालक को क्या प्रॉब्लम है और उसका सुधार कैसे किया जा सकता है, उसका समाधान कहाँ है। तो इन तमाम चीज़ों को हम एरर एनालिसिस में अगर उसका विश्लेषण करें, जाने जानने का प्रयास करें तो वो चीज़ें हमें निकल के समझ में आनी सक्षम हो सकते हैं। अब अगर हम approaches in and types of assessment को देखें कि असेसमेंट के अप्रोचेज कौन-कौन से हैं या कितने प्रकार का होता है, तो इसके जो अप्रोचेज हैं कि अगर हम बात करते हैं तो चूँकि असेसमेंट जो है हम कई एरियाओं के लिए करते हैं, उसके कई अप्रोचेज हैं। जैसे पहला है एजुकेशनल असेसमेंट, उसका शैक्षणिक आकलन जो होता है वो करते हैं, जिसमें देखते हैं कि it helps to find out abilities of student. Educational assessment में हम बालक की सक्षमताओं का आकलन करते हैं या उस, उसका जानने का प्रयास करते हैं कि बालक की सक्षमता कितनी है। और यह जो है अगर उसकी सक्षमता को जानने के लिए दो प्रकार के मेथड हम अप्लाई करते हैं, एक नॉर्म रेफरेंस टेस्ट, दूसरा होता है क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट। एक स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट होता है नॉर्म रेफरेंस टेस्ट का मतलब, और क्राइटेरियन जो टीचर अपने हिसाब से मैनिपुलेट कर करके अलग-अलग सब्जेक्ट में जो है उसको जांचने का प्रयास करता है। उसके बाद आता है बिहेवियरल असेसमेंट, दूसरा अप्रोच है, जिसमें हम देखते हैं कि बालक का व्यवहार कैसा है और इसमें हम जानने का प्रयास करते हैं कि उसकी व्यवहारिक स्थिति और कैसी है। अब इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि it is to increase desired behaviour and eliminating maladaptive behaviour. इसके द्वारा जो है हम उसके जो गलत व्यवहार हैं, माल अडेप्टिव जो बिहेवियर होता है, उसको धीरे-धीरे कम करने का प्रयास करते हैं। इसको कम करने के लिए या उसके गलत व्यवहार को रिमूव करने के लिए, अच्छे व्यवहार को बढ़ावा देने के लिए उसका बिहेवियरल असेसमेंट या व्यवहारिक आकलन किया जाता है। It consist of systematic and repeated recording of predefined behavioral parameters of individuals with the purpose of their identifying functional stimuli that maintain certain behaviors or demonstrating systematic behavioral changes as function of planned intervention. इसमें हम सिस्टमेटिक रिकॉर्डिंग के द्वारा जो है बालक की वस्तुस्थिति के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। वो व्यक्तिगत रूप से उसका व्यवहार कैसा है, लोगों के साथ व्यवहार कैसा है, उसका एक किस के प्रति वो ज़्यादा आकर्षित होता है, किस चीज़ को न्यूट्रल छोड़ता है, उसका लक्षण कैसा दिखता है, इन तमाम चीज़ों के बारे में अगर हम प्रॉपर उसकी रिकॉर्डिंग बनाएं, पूरी उसकी एक सीरीज़ तैयार करें, तो उससे हमें समझ में आ जाता है कि इसकी दिक्कत क्या है, प्रॉब्लम क्या है और प्रॉब्लम का समाधान क्या है, ये भी हमें निकल के आ जाता है कि किसके साथ प्रॉब्लम करता है, किसके साथ नहीं करता है, किस स्थिति में वो परेशान होता है, किस स्थिति में नॉर्मल हो जाता है, किसकी बातों को मानता है, किसकी बातों को नहीं मानता है, ये तमाम चीज़ों को, किस चीज़ को पसंद करता है, किसको नहीं पसंद करता है, तो ये चीज़ें हमें जानने के लिए उसकी अगर हम ओवरऑल रिकॉर्डिंग करें, उसकी प्रॉपर एक रिपोर्ट बनाएं, तो इसके माध्यम से हम ये जान सकते हैं कि उसको उसका बिहेवियर चेंजेज या व्यवहारिक आकलन कैसे किया जा सकता है या उसमें क्या बदलाव की ज़रूरत है, इसके लिए आवश्यक है कि हम उसका पूरा ओवरऑल एक्टिविटीज़ का व्यवहारिक आकलन करें। फंक्शनल एनालिसिस एबीसी मॉडल के द्वारा जो है एंटीसीडेंट बिहेवियर कॉन्सिक्वेंस इसका लॉन्ग फॉर्म है, इसको देखते हैं कि वो व्यवहार के पहले की स्थिति क्या थी, क्यों व्यवहार किया और व्यवहार में उसने गलत क्या किया और कब वो उसका स्थिति नॉर्मल हुई, इन चीज़ों के बारे में हम उसने क्या क्या चीज़ें की और कब वो नॉर्मल हुआ, इन तमाम चीज़ों को जान करके भी ये निर्णय लिया जा सकता है कि बालक जो है कि किस स्थिति में आने पे प्रॉब्लम करता है और प्रॉब्लम क्या करता है और कब वो शांत हो जाता है। इन चीज़ों को जान करके भी उसके लिए इस टाइप की प्लानिंग व्यवस्था बना करके भी इन चीज़ों पे कंट्रोल पाया जा सकता है, जिससे वो अच्छे व्यवहार करने की तरफ प्रेरित हो सकता है। अब क्लिनिकल असेसमेंट तीसरा जो अप्रोच है कि उसका चिकित्सीय आकलन का कैसे किया जाता है, करने की आवश्यकता क्यों पड़ती है, इन चीज़ों को अगर देखा जाए तो it is carried out to identify the cause, refer to further investigation and to plan and evaluate treatment. अब इसमें हम देखते हैं कि किसी कोई भी अगर समस्या है तो उस समस्या के कारण की पहचान की जाती है और उसके आवश्यकता अनुसार उसको जो है जांच के लिए भेजा जाता है and plan to evaluate treatment, और उसके लिए आधार पे योजना बनाई जाती है और इवेल्युएट किया जाता है कि उसके लिए क्या ट्रीटमेंट दिया जाए, उसका समाधान क्या है, क्या करने की आवश्यकता है, उसकी समस्याओं को देखते हुए, उसकी शारीरिक स्थिति को देखते हुए कि उसके लिए क्या योजना बनाई जाए। इसमें हमारी क्लिनिकल असेसमेंट या चिकित्सीय आकलन जो है मदद करता है। Generally assessed by medical member, और ये जो है क्लिनिकल असेसमेंट या चिकित्सीय आकलन जो है मुख्य रूप से मेडिकल मेंबर के द्वारा किया जाता है। और फंक्शनल असेसमेंट, कार्यात्मक आकलन, जो कि हमारे रोज़ की क्रियाएं जो हैं वो कैसी हों, हमारे कार्य जो हैं वो किस प्रकार से प्रभावित कर रहे हैं या कैसे चल रहे हैं, इन चीज़ों के बारे में जो है आकलन करने के लिए हम फंक्शनल असेसमेंट के अंतर्गत करते हैं, जिसमें ये देखते हैं कि measurement of purposeful behaviour of a person while interacting with environment. अब इसमें हम देखते हैं कि उसका जो व्यवहार लोगों के साथ कैसा है और वह वातावरण के साथ कैसे इंटरेक्ट होता है, अपने उद्देश्य की पूर्ति कैसे करता है समाज के साथ या वातावरण के साथ वो अपना तालमेल कैसे बनाता है, इन चीज़ों का हम आकलन करते हैं कि अपने उसका लोगों के साथ, अन्य वस्तुओं के साथ उसका इंटरेक्शन कैसा है। तो उसके आधार पे हम उसका देखते हैं कि नहीं उसका कार्यात्मक आकलन क्या है या कार्यात्मक स्थिति कैसी है। It identifies critical skill needed for an individual's natural environment, और उसकी जो बेसिक स्किल है, कौशल है, जो कि एक वातावरण आवश्यक है, उस स्किल के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। सामान्य वातावरण में अपने आप को सर्वाइव करने में सक्षम हो सकता है, उन उसके कौशलों के बारे में जांच करना कि उसमें पॉजिटिव क्या है, वो क्या कर सकता है, अपने आप को सशक्त रखने के लिए या अपने आप को चलायमान रखने के लिए वो क्या कर सकता है, उसकी खोज करने का प्रयास करना, उसमें पॉजिटिविटी क्या है ये ढूंढना जो है हम कार्यात्मक आकलन के द्वारा ढूंढने का प्रयास करते हैं कि वो क्या कर सकता है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फंक्शनल असेसमेंट, कार्यात्मक आकलन के लक्षण होते हैं कौन कौन से हैं, इसमें हम क्या देखने का प्रयास करते हैं। Relationship between assessment and instruction, इसमें हम ये देखने का प्रयास करते हैं कि आकलन, उसका आकलन जो बताता है उसके हिसाब से उसको किस टाइप के इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत है। आकलन हमें ये बताता है कि इसको किस प्रकार के मार्गदर्शन की ज़रूरत है, कि इसको क्या किया जाए। Direct measurement of skill natural environment, और हम सक्षमताओं के बारे में या उसके कौशल के बारे में जान सकते हैं कि उसको नेचुरल वातावरण में किस प्रकार से क्या करने की ज़रूरत है, इसको समझने में आसानी होती है। Use of process oriented approach to assessment, process oriented approach के लिए जो है असेसमेंट का उपयोग किया जाता है। रोल ऑफ असेसमेंट, और क्योंकि कार्यात्मक आकलन बहुत महत्वपूर्ण होता है, इसके बगैर लोगों की दिनचर्या चलना मुश्किल होती है और इसके सहायता से ही वो कुछ करने में सक्षम होता है या चलायमान होता है, तो इसके लिए आवश्यक है कि उसका फंक्शनल असेसमेंट प्रॉपर वे में किया जाए और वो उसके जीवन का बहुत अहम पार्ट होता है। उसके बगैर जो है उसके लिए क्या कराने की ज़रूरत है, वो कैसे अपनी दिनचर्या को मेंटेन करेगा, डिसीजन लेना मुश्किल होता है। इसलिए फंक्शनल असेसमेंट बालक की लाइफ का बहुत महत्वपूर्ण आकलन होता है। How to conduct functional assessment को हम अगर करना चाहें तो कैसे करते हैं, इसके लिए क्या-क्या करने की ज़रूरत होती है, तो उसमें हम पहला जो स्टेप अपनाते हैं सर्वे इन्वायरमेंट, वातावरण का सर्वे करके कि वातावरण की स्थिति क्या है और चूँकि बालक जिस वातावरण में रह रहा होगा या रहता है वो वहाँ की वस्तु स्थिति क्या है और उस वातावरण में वो फिट कितना बैठ सकता है, इन तमाम चीज़ों को जानने के लिए आवश्यक है कि वातावरण का सर्वे किया जाए। असेस टारगेट चाइल्ड स्किल, और बालक की जो स्किल है, कौशल है, वो कितना कर सकता है, उसकी जो सक्षमता है वो आकलन से हमें पता लग जाती है और उसके आधार पर उसको हम असेस करते हैं कि बालक किस लेवल तक सीख सकता है और किस काम में वो अप्रोप्रिएट हो सकता है, उसको कौन से काम कराए जा सकते हैं या उसको कितने मौके दिए जाने चाहिए, का क्या कर सकता है। इन तमाम चीज़ों के लिए जो है फंक्शनल असेसमेंट करने की आवश्यकता होती है और इन चीज़ों को हम जानने का प्रयास करते हैं। Identify discrepancies and select objectives, उसकी कमियाँ क्या-क्या हैं, इनको जानने का प्रयास करना और उसके जो ऑब्जेक्टिव हैं उसके द्वारा वो क्या हो सकता है, कैसे कराया जा सकता है, उसके जो ऑब्जेक्टिव हैं उसको जानने का प्रयास किया जाता है। आइडेंटिफाई पॉसिबल अडॉप्टेशन, और इस चीज़ की का जानने का प्रयास किया जा सक किया जाता है कि बालक को क्या कराने की ज़रूरत है, उसमें उसकी वातावरण में क्या बदलाव की आवश्यकता है या उस उसकी दिनचर्या में को प्रभावित करने वाली कौन सी स्थितियां हैं जिसमें बदलाव कर दिया जाए तो अपने आप को सामान्य रूप से सर्वाइव करने में सक्षम हो सकता है या अपने कार्य को सही से कर सकता है। इन तमाम तथ्यों को जानने का प्रयास किया जाता है। चौथा अप्रोच है करिकुलम बेस्ड असेसमेंट। इसका जो है पाठ्यक्रम आधारित आकलन, जिसके जिसके माध्यम से उसको कुछ सिखाया जा रहा है, जो चीज़ें उसको सिखाई। पाठ्यक्रम का सीधा सा तात्पर्य होता है कि पाठ्यक्रम खाली किताबी ज्ञान वाला मामला नहीं होता है कि कौन से टॉपिक को कैसे पढ़ाएं। पाठ्यक्रम वह वस्तु भी होता है कि किस तरीके से आप किसके माध्यम से कोई चीज़ समाज में सर्वाइव करना सीख रहे हैं, वो तमाम चीज़ें जो है उसके पाठ्यक्रम का पार्ट माना जाता है कि अगर किसी को सोशल सामाजिक रूप से अगर परफेक्ट होना है या चीज़ें रहनी है कि किसी चीज़ को कैसे किया जाए, समाज में तालमेल कैसे बिठाया जाए, तो जिन तथ्यों के माध्यम से हम सामाजिक इंटरेक्शन या तालमेल बिठाना सीखते हैं तो वह भी उसका एक सोशल करिकुलम कहलाता है जिस वातावरण में हम पलते बढ़ते हैं। तो इसके लिए क्या-क्या आवश्यकता है? It fits into the non categorical model that is assessment is focused on testing curriculum based skills and not on testing for labelling purpose. Curriculum based assessment जो होता है, पाठ्यक्रम आधारित आकलन, उसमें हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि बालक को कौन सा मॉडल या किस प्रकार के पाठ्यक्रम की सहायता से उसको सिखाया जा सकता है, या कौन सी स्ट्रेटजी या कौन सा वातावरण क्रिएट किया जाए या कौन से सीन का फॉर्म किया जाए जिससे उसको सामने वाले को, बच्चे को समझने में आने में आसानी हो जाए, जिससे वो उसको समझने में सक्षम हो जाए। उसको उसका लेबलीकरण करने के उद्देश्य से जो है नहीं बनाया जा सकता कि बनाया जाता कि इसको किस कैटेगरी में डाला जाए, जबकि उसको सिखाने के पर्पज़ से जो है उनका पाठ्यक्रम कैसा हो, इन चीज़ों के बारे में जानने के लिए हम करिकुलम बेस्ड असेसमेंट किया जाता है या करते हैं। It aim to identify educational needs, और इसको कौन से प्रकार की शैक्षणिक आवश्यकता है इसको जानने के लिए करिकुलम बेस्ड असेसमेंट किया जाता है। And most appropriate form of to meet those needs, और उसके लिए कौन सी व्यवस्थाएं लाई जाएं, कौन सी व्यवस्था की जाए, कौन सा उपयुक्त व्यवस्था होगी जिसकी सहायता से वो अपने आप को पढ़ने में या कुछ करने में सक्षम हो सकता है, कौन सी टेक्निक है, कौन सी व्यवस्था है या कौन से स्ट्रक्चर उसको देने की आवश्यकता है, इन तमाम तथ्यों के बारे में करिकुलम बेस्ड असेसमेंट सहायता करता है।
Procedure in developing curriculum based assessment, कौन कौन से प्रकार हैं जिसकी सहायता से उसका जो है हम पाठ्यक्रम आधारित आकलन करते हैं। तो इसमें curriculum expressed in form of behavioural objectives, placement on the curriculum, पाठ्यक्रम में कौन से कंटेंट को रखा जाए, किसको नहीं रखा जाए, उसका आधार कैसा हो, उन तमाम तथ्यों के बारे में जो है आकलन करते हैं कि बालक के लिए कौन सा पाठ्यक्रम सही होगा। सेलेक्ट टीचिंग मेथड, उसके लिए कौन से टीचिंग मेथड उपयोगी हो सकते हैं, टीचिंग मेथड के सिलेक्शन। मटेरियल, उसके लिए कौन सा मटेरियल उपयोगी हो सकता है कि जिसको सुन तमाम प्रकार के मटेरियल दृश्यात्मक, श्रव्यात्मक, मल्टी सेंसोरियल जो है मटेरियल होते हैं, तो जैसी ज़रूरत हो उसके हिसाब से मटेरियल का उपयोग या पिक्चराइजेशन, वीडियोग्राफी, तो जैसी आवश्यकता हो कि किस माध्यम से वो ज़्यादातर उसको सीखने में सक्षम हो सकता है, इन तमाम प्रकार का आकलन किया जाता है। क्लासरूम पैटर्न उसका कैसा हो, कि क्लासरूम की स्थिति कैसी हो, उसको क्लास का वातावरण कैसा सूट करता है, किसके साथ बैठाया जाए, आगे पीछे, तो जो चीज़ें उसके लिए सूट करती हैं उसके लिए उसका उपयोग किया जाना चाहिए। इवेल्युएशन, उसका मूल्यांकन करने के लिए कि उसकी स्थिति क्या है, उसको क्या, उसकी सक्षमता क्या है, उसको जानने के लिए जो है उसका उपयोग किया जाता है। इसके आगे देखते हैं कि असेसमेंट ऑफ बिहेवियर, व्यवहार का आकलन कैसे कैसे किया जाता है। तो बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन, उसके व्यवहार का जो है प्रॉपर निरीक्षण करके कि उसकी व्यवहारिक स्थिति क्या है। अब व्यवहारिक स्थिति कैसे किस किस प्रकार से की जा सकती है, तो उसमें देखते हैं कि unsystematic and unrepresentative behaviour may be observed. ऐसा व्यवहार का ऑब्जर्वेशन जो कि जो परिलक्षित नहीं होता है, जिसको वो शो नहीं करना चाहता है, लेकिन उसकी एक्टिविटी में वो परिलक्षित होता रहता है। Personal definition of behaviour may be used, उसका उसकी व्यक्तिगत बातों से वो किसी बात के, किसी वस्तु के बारे में क्या विचारधारा रखता है, इन तमाम चीज़ों के बारे में भी हम जान करके उसका एक निर्णय ले सकते हैं कि उसकी का बिहेवियर, उसकी व्यवहारिक स्थिति क्या है। More of subjective susceptible to bias, उसकी जो है वो बालक किस एरिया में ज़्यादा इंटरेस्ट लेता है, किस पे ज़्यादा फोकस करता है, किसको न्यूट्रल छोड़ता है, इन तमाम चीज़ों के बारे में जो है ऑब्जर्व करके भी हम जान सकते हैं कि उसकी व्यवहारिक स्थिति क्या है। सिस्टमेटिक तमाम प्रकार के जो टूल्स वगैरह बनाए गए हैं जिसके आधार पर पता लगता है कि उसका व्यवहारिक स्थिति क्या है, उनके माध्यम से भी हम उसकी जांच करते हैं या उसका असेसमेंट आकलन कर किया जाता है। Step in intervention of behaviour, अब उसके लिए कौन-कौन से स्टेप हैं, क्या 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 करने की आवश्यकता है। तो टारगेट बिहेवियर कि अगर किसी भी पर्टिकुलर एक निश्चित व्यवहार को फोकस करते हुए जब हम आकलन करना चाहें तो उसके टारगेट व्यवहार को टारगेट किया जाए, सिस्टमेटिक ऑब्जर्वेशन, उस पूरे व्यवहार की वस्तुस्थिति का एक सिस्टमेटिक ऑब्जर्वेशन किया जाए कि कब क्या कैसे किसके साथ उसने वो व्यवहार किया, और उसके बाद उसका एक इस्टेब्लिश बेस लाइन, एक उसके लिए आधार लाइन बनाई जाए, उस पर एक रूपरेखा तैयार की जाए कि नहीं उसको किस टाइप के करने की क्या आवश्यकता है। असेसमेंट टेक्निक्स, आकलन के तरीके कौन-कौन से हैं? तो बिहेवियर में भी observe for frequency, duration और इंटेंसिटी। व्यवहार बिहेवियरल असेसमेंट के लिए जो है हम उसके जो व्यवहार होते हैं उस या देखा जाता है कि किसी चीज़ को वो कितने फ्रिक्वेंसी में करता है, किस किस तरीके उसकी फ्रिक्वेंसी कितनी है किसी काम को करने की, कितनी देर में करता है या उसमें कितना वो इंटरेस्ट लगा करके करता है, इन तमाम चीज़ों को को जानने का हम प्रयास करते हैं, जिसमें हम ये जानने का प्रयास करते हैं। Observers should remember two important guidelines for effective behavior observation, be positive and specific. और उसका जो ऑब्जर्वेशन होता है उसको हमेशा दो बिंदुओं पे विशेष रूप से ध्यान देना होता है। इफेक्टिव बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन, वो व्यवहार जो हम ऑब्जर्व किया जा रहा है वो महत्वपूर्ण हो और ऑब्जेक्टिव युक्त हो और स्पेसिफिक हो, कि उसका कुछ उद्देश्य होना चाहिए और उसके कुछ हासिल होने वाली स्थिति होनी चाहिए, कि उसे एक किसी रिजल्ट पे पहुंचने की स्थिति होनी चाहिए। असेसमेंट टेक्निक इस टाइप की अप्लाई की जानी चाहिए। Most frequently used behavioural assessment method is direct behavioural observation. ज़्यादातर जो बिहेवियरल असेसमेंट मेथड के द्वारा जो है डायरेक्ट हम व्यवहारिक ऑब्जर्वेशन करते हैं कि उसका व्यवहार कैसा है, इन चीज़ों का डायरेक्ट फेस टू फेस जा करके या डायरेक्ट उसके निगरानी कर करके हम जानने का प्रयास किया जाता है कि बालक किस टाइप की व्यवहार को कर रहा है। ये टेक्निक भी बहुत महत्वपूर्ण है।
इसके बाद का स्टेप हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे कि असेसमेंट कौन के कौन कौन से टाइप हैं, कौन कौन से और टेक्निक्स हैं जिसके माध्यम से हम बालक का आकलन करते हैं। और इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि इतना आपने सुना, और इसके आगे का स्टेप हम लोग नेक्स्ट क्लास में इस पर चर्चा करेंगे।